सालों ने अपने ही दोस्तों के साथ मिलकर अपने ही जीजा की तलवार से काटकर कर दी हत्या। हत्या करने की क्या थी वजह जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। नमस्कार, आदाब, प्रणाम। मैं अभिषेक कुमार आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल आरएल ग्लोरी में। आप देख रहे हैं सच्ची घटना की एक नई एपिसोड के साथ एक नई कहानी। चलिए पूरी कहानी आपको बताते हैं विस्तार पूर्वक। दोस्तों, यह सच्ची कहानी हरियाणा की यमुनानगर की है। अपनी बहन रिशु से नाराज होकर उसके दो भाइयों ने अपने ही कुछ दोस्तों के साथ मिलकर अपने जीजा अभिषेक की कर दी हत्या। दोस्तों, अभिषेक और रिशु की कहानी को अच्छे से जानने के लिए हम लोग एक साल पीछे जाएंगे। दरअसल इस कहानी का शुरुआत उस समय हुआ था जिस समय अभिषेक ने पहली बार रिशु को i love you बोला था। अभिषेक हैंडसम और स्वभाव से एक अच्छा लड़का था, इसीलिए रिशु अभिषेक के प्यार को एक्सेप्ट कर ली थी, क्योंकि रिशु भी अभिषेक से बहुत प्यार करती थी। उसके बाद दोनों के बीच में नज़दीकियां बढ़ने लगी और दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ गए। इसी बीच अभिषेक और रिशु अपने घर वालों से छिपकर पार्क में मिलने गए थे। उसी समय रिशु के भाई का दोस्त ने रिशु को पार्क में देख लिया था और वह रिशु के भाई को यह सभी बातें बता दिया था। यह सुनकर रिशु के दोनों भाई गुस्से में आग बबूला हो गए थे और वह रिशु के आने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जब रिशु घर पर नहीं आई तो उसके भाई उसे ढूंढने के लिए घर से चले गए। जैसे ही उसके भाई घर से गए उसी समय रिशु घर पे आ गई। फिर रिशु के घर वाले उसके दोनों भाइयों को कॉल करके बुलाए और बोले कि रिशु घर पर आ गई हैं। वह लोग घर पर आते ही गुस्से में रिशु को समझाया और उसके साथ हाथापाई भी किया। रिशु के साथ उनके भाइयों के ऐसा बिहेव करने से वह रोती हुई रूम में चली गई और जाकर अभिषेक के पास कॉल किया और सारी बातें बताई। यह सुनने के बाद अभिषेक ने कहा कि हम दोनों घर छोड़कर भाग जाते हैं और शादी कर लेते हैं। रिशु अभिषेक के बातों से सहमत थी और दो दिन बाद घर छोड़कर अभिषेक के साथ भाग जाती हैं। उसके बाद अभिषेक और रिशु दोनों शादी कर लेते हैं। शादी करने के बाद जीरकपुर गांव में दोनों एक साथ रहने लगते हैं। दोनों को एक साथ रहते रहते करीबन एक साल बीत जाता है। फिर रिशु एक बच्चा को जन्म देती है। अभिषेक घर में बच्चे को जन्म लेने से अभिषेक बहुत खुश था। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाता है। फिर एक दिन अभिषेक अपने रिश्तेदार की शादी में यमुनानगर जाता है। यमुनानगर आने की भनक रिशु के भाइयों को पता चल जाता है। रिशु के दोनों भाई प्लान बनाते हैं। प्लान बनाने के बाद अपने ही कुछ दोस्तों के साथ मिलकर अभिषेक के रिश्तेदार के घर शादी में जाते हैं और शादी में जाने के बाद अभिषेक की तलवार से गला काट देते हैं और अभिषेक के बचाने आए उसके दोस्त को भी जख्मी कर देते हैं। अभिषेक की गला कटने की वजह से उसकी तुरंत मृत्यु हो जाती है और उसका दोस्त वहीं पर तड़प रहा होता है।
उसके बाद पूरे घटना की जानकारी पुलिस को मिलती है। पुलिस मौके पर पहुंचती है और अभिषेक की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजने के बाद रिशु के लगाए गए अपने भाइयों पे आरोप के आधार पर पुलिस रिशु के दो भाइयों समेत तीन दोस्तों को गिरफ्तार कर लेती है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को ठेस पहुंचाना, किसी को तकलीफ पहुंचाना नहीं है। बस आपको बताना चाहते हैं, आप जहां भी रहे सुरक्षित रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।